फ्रे Daar calling के एलो फ्रेंड्स मैं अशोग शर्मा हमारे यूटूब चैनल इस्टमास्टर में आपका स्वागत है दोस्तों मैं आज हम डिस्कस करेंगे शिंग 7 लगन में शुबरत्न दोस्तों उबूरों को इस और जोब पैनने चाहिए और कौन सरतन नहीं पहनने चाहिए और कौन सरतन पहन के उन्हें क्याला मिलेगा यह भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे और दोस्तों आप सिंग लगन किन का होता है अपनी जनम कुंडली आप खोल के देखेंगे तो उसमें जो पहला भाव है उसमें पांच नंबर लिखा होगा पाज नम्मर का मतलब होता है सिंग रासी होती है और यहां पाज है तो सिंग लगन बन गया लगन कुंडली में लगन बन गया और इस लगन का स्वामी बनता है वो है सूर्य है तो यह जो जिनकी सिंग लगन होता है, इनकी जो personality होती है वो बड़ी रोबदार होती है, उनका सीना भी चोड़ा होता है, उनका माथा है, वो भी थोड़ा चोड़ा मिलेगा, वो सर उठाके चलेंगे, ज्यादा egoistic होते हैं, self-discipline में रहेंगे, वो उन लोगों को न्याय पस सच के साथ खड़े होते हैं, हिमत होती है, यह निडर होते हैं, किसी से नई डरते हैं, सच का सामना डटकर करते हैं, और यह बिलकुल ही इनकी आत्मा शुद होती है, इस तरह के लोग जो भी हैं सिंग लगन वाले, यह तो है इनकी personality क्या है, उसका एक brief मैंने बता दिया तो अगर वो इस्तिती अशुब है और यह उसमें कुछ घ्रय अभाव अशुब है और वो अशुब हाल दे रहे हैं, तो उपाए के तोर पर आप रतन भी पहनते हो, तो कौन से रतन है ऐसे जो आपको फाइदा देंगे, बजाए नुक्सान के, तो दोस्तों पहला रतन तो पॉलिश करेगा, बैलेंस करेगा और हर चीज में इनको फाइदा करेगा, वो चाहिए रिलेशन्शिप हो, वो फिर आपकी प्रापर्टी हो, आपकी हेल्थ हो, आपका केरियर हो, आपके बच्चे हो, आपकी एजुकेशन हो, या फिर आपका बिजनेस हो, या आपके रिले या तामबे की अंगठी में राइट हेंड की रिंग फिंगर में रविवार के पहन सकते हो आप पहले सोरी मंतर के जाप कर लेंगे पूरि विधी विधांज की साथ धान कर लो बहुत अच्छा लाब देगा अब दोस्तों अगला है कि प्रण्ण रातन इनका तो दोस्तों पन्नारतन जो है इनके लिए वह शुब नहीं है क्योंकि पन्नारतन जो है वह इस कुंडली में बनता है इनके दूसरे भाव का मालिक दूसरे भाव का मालिक बनेगा और ग्यारवे का बनेगा लेकिन जो result देगा वो दूसरे भाव का देगा वो मारक है थोड़ा सा लेकिन फिर भी मैं इसमें एक advice दोँगा आपको इस लगनवानों के लिए पन्ना जादा दिक्कत नहीं करता है क्योंकि वो सूरे का मित्र है बले ही मारक हो लेकिन वो साथ में ग्यारवे का भी स्वामी है और लगनेश का मित्र है तो इन लगनवानों के लिए पन्ना भी अच्छे रिजड़ देता है इनको अगर आपको बोलने में कोई परिशानी होती है आपकोनी बात कहनी पाते हो या लोगों को समझानी पाते हो आपको कोई दातों के रोग है या आपको दिमाग में कोई ज़्यादा टेंशन रहती है या आप चीजों के बारे में साइसे analysis नहीं कर पाते हो आपके परिवारत को लेके आपको attention है कोई दूसरी ये भी कि आपको skin की कोई problem है तो इस तरह को problem है या financial problem है आपकी पैसा कई रुका हुआ है या कोई चंदर्मा इस लगन में बारवे घर का स्वामी वनेगा जो की दूस्ट भाव है वो औरस्कोप में अशुप घर माना जाता है वहाँ पे चंदर्मा बैठके बले ही सोरिय का मित्र है लगने इसका मित्र होने के बावजूद भी आप वो नहीं पहन सकते मैं recommend करूंगा आप नह चंदर्मा का मोतिरदन धाड़ कर लो तो आपको मानशिक शांती मिलेगी आपकी बिमारिया ठीक होंगी आपके शत्रू कमजौर हो जाएंगे आपके माता के साथ आपके संबंद सुद्रेंगे आपको बहुमी मजान वहां से फायदा मिलेगा आपको अच्छी नीद आएग आपकी चिंताई कम होंगी अगर आप मोती चंद्रमा की मात जहां पहनते हो तो यह लाब मिलेगा लेकिन इसमें आपको पहले कंसल्ट करना पड़ेगा स्टोजर से उसके बाद ही पहनना ऐसे मत पहनना तो अगला रतन जो है वह इन लोगों के लिए आता है मुंगा दोस्तों मुंगा इस लेतन वालों के लिए शुब हैं मुंगा इस लएकए कारक बनेगा तो क्या है आपको किस्मत से जूड़ी चीजें हैं उन सभी चीजों में यह आपको लाब देगा और एक तो बागे का भी वो बन गया और दूसरा चोथे बागा सौमी बन गया आपके सुक्स विदाओं का जीवन में एस्वर्य का भोग विलास का इनका भी कारगरे बन गया है माता के साथ संबंदों का कारिये में व्यापार में काम में दंदे में और सोसाइटी से जो आपके रिकोगनिशन मिलती है उसमें या आप जो में काम करते हो तो जो में जो आपकी एक आइडेनिटी है आपका एक परफोर्मेंस है आपके जी लाजनिंग है टीम वर्क है पूरा और तन आता है निलम निलम इन लगन वालों को खवे नी पहना चाहिए क्योंकि निलम जब पहनो गया आप तो सबसे बड़ी जो दिक्कत आएगी वह यह आएगी कि यह दुश्ट भाव को स्वाम्म बने गार मारग भाव को स्वामी बनेगा साथ वेका और आठ वेका बनेगा अब 7-8 में सात्वा वैसे कुनली मारक भाव है, शनी सोरी का मित्र भी है, तो वो प्रोब्लम जबर्दस्त बढ़ा देगा, आपको हेल्थ की सीरिस प्रोब्लम्स हो सकती है, आपके बिजनिस को में नुक्सान हो सकता है, आपका पार्टनर क साथ आपका दोखा हो सकता है, इसमें भी प्रोब्लम हो सकती है, तो आप ऐसा चीज ना करें, बिम्मे का जो पैसाट का था, वो भी वाँपे अटक सकता है, जो गुप्त शत्रु है, जो आपके पीट पिछे आपको नुक्सान पुचान का काम करते हैं, वो लोग आपे हावी हो जाएंगे, तो निलम तो बाद आप जोती से सला करके निर्णा ले सकते हैं, कि पहना चाहिए या नहीं पहना चाहिए, और दोस्तों अगला जो है रतन है, वो है शुकर का हीरा, या सफेत पुखराज, या ओपल, ये भी आपको नहीं पहना चाहिए, इन लगनवानों के लिए ये अशुब है, वो शुकर जो होता न, वो उसका जो connection बनता है, वो first house आपकी personality को भी रिपरजेंट करता है, सिंग लगन में क्या है, शुकर जो है, वो दो भाहों का मालिक बनता है, दो भाहों का मालिक, आप वो कौन-कौन से बनेगा, वो एक तो बनेगा चठे भाहों का मालिक, जब चठे भा लोग आपके खिलाब sedentir करना शुरू कर देंगे, आप कोट के चेरी के में चली जाएंगे, आपके साथ dispute हो जाएगा, तो आप उसमें problem में आ जाएंगे, तो please आप हीरा कभी भी धार ना करें इस लगन वाले लोग, क्योंकि अगर ऐसा करते हैं, तो उनके साथ बड़ी problem ह हो सकती है, और वो दस्वे भावकावस भी बनेगा, काम धंदेगा भी बनेगा, तो बिजनिस को लेके भी बड़े लोस होंगे, आप की जोब छूट सकती है, आपका जोब में डिमोशन भी हो सकता है, बोस के साथ भी को मिसनिस्टेंडिंग हो सकती है, आपको बार बार जो 32 से सला कर ले उसके बाद ही पहने इस लगन वाले आप मानके पहन सकते हैं पन्ना भी पहन सकते हैं पुखराज भी पहन सकते हैं और आप ये दूसरा जोरतन है वो चाहे तो शुक्र का हो या शनी का हो या बुद्ध का हो इन में से आप सला करके पहनिए दोग को तो को अर्जक्ट करिए हीरे को रिजक्ट करिए बुद्ध के उपर आप सला ले दीजिए पहलेजिए वो आपके लिए फाइदेमंद है ब्रस्पति का भी है जो पुखराज है इस लगन में बहुत शुब माना जाता है उसके पीछे रिजन ये है कि वो पंचम भाव का स्वामी बनता आपके पंचम भाव का स्वामी बनने के बाद वो आपको जबरदस्त रिजट देगा इस लगन में क्योंकि पंचमेस में आपकी आयू बढ़ाएगा बुद्धी बढ़ाएगा आपकी शिक्षा में आपको देगा आपको लोगों में मान समान बढ़ाएगा आपको आ आपकी ambitions हैं उनको पूरा करेगा, आपके सपनों को पूरा करने में बहुत जादा रोल पले करेगा, तो दोस्तों आप चाहे तो आप ये पुखराज भी जरू धाड़ करें, ठीक है दोस्तों हमारे वीडियो को कैसा लगा, अगर प्रशंद आए तो प्लीज आप से like, share, comment, subscribe जरू करें, ताकि इस तरह की वीडियो जब भी upload हो, आपको notification आजाए और आप ऐसे वीडियो को enjoy कर सकें, thank you.